हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम बात करेंगे चंद्रयान 3 के बारे में, जो कि भारत का एक चंद्र मिशन है और यह बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट भी है, क्योंकि अगर यह मिशन सफल हो जाता है तो भारत भी विश्व के शीर्ष देशों में शामिल हो जाएगा। जो देश चंद्रमा पर सॉफ्ट लैंडिंग करा चुके हैं तो उन देशों की लिस्ट में भारत शामिल भी हो जाएगा अगर ये चंद्र मिशन सफल हो जाता है। तो हम लोग उम्मीद करेंगे कि और भगवान से प्रार्थना भी करेंगे कि भारत का ये जो चंद्र मिशन है वह सफल हो जाए। और दोस्तों इसके अलावा में यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाने की बहुत ज़्यादा संभावनाएं हैं। आपके आगामी जो एग्जाम होंगे वहाँ से हो सकता है यहाँ पर क्वेश्चन पूछ लिया जाए। तो चंद्रयान 3 जो है वह चंद्रयान 2 के बाद का है मिशन, तो हम लोग कह सकते हैं कि चंद्रयान 2 के अगला पार्ट के रूप में हम लोग चंद्रयान 3 को बोल सकते हैं। तो ये भारत का चंद्र मिशन 3 है। तो इसी के बारे में अभी हम लोग एक एक चीज़ों को जानेंगे जहाँ से क्वेश्चन पूछे जाने की बहुत ज़्यादा संभावना है। तो चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं और देखते हैं। चंद्रयान 3 ISRO द्वारा तैयार किया गया तीसरा चंद्र मिशन है। यहाँ पे आप लोग देख रहे हैं यह तीसरा चंद्र मिशन है। इससे पहले पहला और दूसरा चंद्र मिशन हो गया है भारत का चंद्र मिशन, और यह तीसरे नंबर का चंद्र मिशन है। अब देखते हैं कि यह जो है प्रक्षेपण कब किया गया। तो ये देख रहे हैं आप लोग डेट, यह है 14 जुलाई 2023 को, यानी कि 14 जुलाई 2023 को इसको प्रक्षेपण किया गया है चंद्रयान 3 को। और समय देख लीजिए, समय भी आपका चौदह बजकर पैंतीस मिनट इंडियन स्टैंडर्ड टाइम के हिसाब से। तो आप देख रहे हैं दोपहर के लगभग ढाई बजे, तो ये समय है। और डेट जो है वो तो इम्पोर्टेंट है, ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, ये डेट आप लोग याद कर लेंगे। इसका जो है उद्देश्य को बात करते हैं, देखिए इसको किस उद्देश्य से प्रक्षेपित किया गया है यानी भेजा गया है। तो पहला है लैंडर को चंद्रमा की सतह पर सुरक्षित और सॉफ्ट लैंडिंग कराना। तो ये जो है चंद्रयान 3 में लैंडर जो है उसको चंद्रमा की सतह पर सुरक्षित और सॉफ्ट लैंडिंग कराना है, इसका मेन मोटो। उसके अलावा है चंद्रमा पर रोवर की विचरण क्षमताओं का अवलोकन करना और प्रदर्शन। तो यहाँ पर देख रहे हैं कि चंद्रयान 3 के साथ में रोवर को भी भेजा गया है, जो कि चंद्रमा की सतह पर घूमेगा फिरेगा और वहाँ पर क्या क्या चीज़ें हैं, सारी चीज़ों को वहाँ पे जानकारी प्राप्त करने के लिए अपनी क्षमताओं को दिखाएगा, वहाँ पे अवलोकन भी करेगा कि वहाँ पे किस प्रकार का संभावना है, क्या चीज़ मिलेंगी नहीं मिलेंगी, वो सब सारी चीज़ों को ये जो है रोवर देखेगा। तो इस उद्देश्य से भी भेजा गया है। तीसरा है चंद्रमा की संरचनाओं को बेहतर ढंग से समझने और उसके विज्ञान को अध्ययन में लाने के लिए चंद्रमा की सतह पर उपलब्ध रासायनिक और प्राकृतिक तत्वों, मिट्टी, पानी आदि पर वैज्ञानिक प्रयोग करना। तो यहाँ पे चंद्रमा की जो है संरचना किस प्रकार से हुई है उसको अच्छे से समझने के लिए, साथ साथ में वहाँ पे किस प्रकार का साइंटिस्ट चीज़ है, साइंटिफिक चीज़ है जिसको हम लोग स्टडी कर सकते हैं, और चंद्रमा की सतह पर क्या क्या चीज़ें पाई जाएंगी, जैसे कि रासायनिक चीज़ें होंगी, उन सब सारी चीज़ों को देखने के लिए, जानने के लिए, साथ साथ वहाँ पे क्या क्या चीज़ें हैं जो है नेचुरल मिनरल्स एलिमेंट्स पाए जाएंगे उसको भी पता करने के लिए, वहाँ का मिट्टी किस प्रकार से है, वहाँ पे पानी पाए जाएंगे या पानी किस प्रकार का है, उन सारी चीज़ों पर प्रयोग करने के, तो इतने सारे उद्देश्य के साथ में इस चंद्रयान 3 को भेजा गया है भारत की ओर से। तो ये आप लोग उसका उद्देश्य को देख लिए। अब हम लोग देखते हैं यहाँ पर जो इस मिशन के लिए लागत कितना पड़ा है। तो मिशन का जो लागत है वह 615 करोड़ रुपये खर्च हुए हैं, लागत हुआ है। इसको हम लोग देखेंगे तो यह है 89.79 मिलियन यूएस डॉलर। तो ये 615 करोड़ रुपये की लागत से इस मिशन को अंजाम दिया गया है अभी तक। अब देखते हैं आगे हम लोग सफल हो जाते हैं तो ये बहुत ही खुशी की बात है और हम लोग उम्मीद भी करेंगे कि भारत इसमें सफल हो जाए और शीर्ष देशों की गिनती में भारत शामिल हो जाए। अब प्रक्षेपण स्थल के बारे में बात करते हैं, कहाँ से भेजा गया? तो इसको भेजा गया सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र श्रीहरिकोटा आंध्र प्रदेश से। तो ये प्रक्षेपण स्थल है, यहाँ से इस चंद्रयान 3 को भेजा गया है सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र श्रीहरिकोटा आंध्र प्रदेश। ये आप लोग याद रखेंगे। अब देखते हैं इसको किस रॉकेट से भेजा गया है। तो रॉकेट का जो नाम है वह है L M V three M four. ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। पिछली बार के एग्जामों में क्वेश्चन पूछे गए थे चंद्रयान 2 से रिलेटेड। तो यहाँ पे रॉकेट जो है जिससे भेजा गया हुआ है L M V L V M three M four, ये है रॉकेट का नाम। ये इंपॉर्टेंट है, आप लोग इसको ध्यानपूर्वक देख लीजिए। अब देखते हैं इसमें आगे क्या जानकारी है। तो इस मिशन में केवल लैंडर और रोवर को भेजा गया है, इसमें ऑर्बिटर को नहीं भेजा गया है। ऑर्बिटर का इस्तेमाल चंद्रयान 2 से भेजे गए ऑर्बिटर से ही किया जाएगा। तो यहाँ पे ये भी आपको जानकारी ध्यान रखना है कि ये जो चंद्रयान 3 का जो मिशन है उसमें केवल लैंडर को और रोवर को भेजा गया है, इसमें ऑर्बिटर नहीं भेजा गया है। क्योंकि अगर ऑर्बिटर का इस्तेमाल करना होगा तो चंद्रयान 2 के द्वारा जो ऑर्बिटर भेजा गया है और वह चंद्रमा के कक्षा में घूम ही रहा है, तो उसी का प्रयोग करके, उसी का इस्तेमाल करके हम लोग अगर ऑर्बिटर को आवश्यकता होगी तो हम लोग उसी ऑर्बिटर का यूज करेंगे। तो ये भी आपको ध्यान रखेंगे, केवल लैंडर और रोवर को ही भेजा गया। चंद्रयान 2 से जो है जो ऑर्बिटर भेजा गया है उसी की मदद से हम लोग आगे का काम कर लेंगे अगर ज़रूरत हुआ तो। तो ये आप लोग ध्यान रखेंगे। अब हम लोग देखते हैं इसका बनावट किस प्रकार से है। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, देखिएगा यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें जानकारी दी गई होंगी आपके लिए। तो बनावट जो है वह इसके तीन प्रमुख भाग हैं, वही मैं आप लोगों को यहाँ पे पहले बताता हूँ। देखिए जो सबसे पहला हुआ है प्रोपल्सन मॉड्यूल। तो इसके तहत में क्या है, सेप नामक एक पेलोड को ले जाया जा रहा है। तो यहाँ पे देखिए प्रोपल्सन मॉड्यूल के तहत में सेप नाम का एक पेलोड है, उसी को ले जाया जा रहा है। तो सेप का जो है FULL FORM देख लीजिए, spectro polarimetry of habitable planet earth. ये ध्यान रखिएगा, सेप का FULL FORM है spectro poly polarimetry of habitable planet earth. तो ये पेलोड को ले जाया जा रहा है। दूसरा नंबर में जो है वह है, दूसरा भाग वह है लैंडर, जिसको हम लोग जानते हैं विक्रम, उसको हम लोग जानते हैं विक्रम नाम से। उसमें दिया गया है चेस्ट, ये एक चीज़ है वहाँ पे दिया गया है, मशीन दिया गया है चेस्ट, तो इसका फुल फॉर्म क्या देख लेते हैं, चंद्रास सरफेस थर्मोफिजिकल एक्सपेरिमेंट, यह इसका फुल फॉर्म है। और यह किस लिए दिया गया है? तो यह दिया गया है तापीय चालकता और तापमान मापने के लिए। तो चंद्रमा पर जो तापीय चालकता है, वहाँ का जो तापमान किस प्रकार है उसको नापने के लिए यह चेस्ट को लगा दिया गया है इस लैंडर यानी विक्रम में। तो इसके सहायता से हम लोग वहाँ का जो है टेम्परेचर को नाप सकते हैं। तो इसका फुल फॉर्म आप लोग देख सकते हैं, चंद्रास सरफेस थर्मोफिजिकल एक्सपेरिमेंट, ये हुआ। अब देखिए यहाँ पे इल्सा, ये भी एक मशीनरी चीज़ दिया गया है इस लैंडर विक्रम के साथ में जोड़ा गया है। तो उसका फुल फॉर्म क्या है? Instrument for lunar seismic activity. तो ये इसका फुल फॉर्म है, आप लोग इसको भी ध्यान रख सकते हैं। और इसका काम क्या है? तो यह है भूकंपीयता को मापने के लिए। तो यहाँ चंद्रमा में भूकंप आता है कि नहीं आता है, या अगर भूकंप आता है तो वो किस प्रकार से आता है, कितना उसका मेजरमेंट रहता है, उसी चीज़ को नापने के लिए इस इल्सा का यहाँ पे लगा दिया गया है विक्रम में, यानी विक्रम के साथ में चेस्ट और ये इल्सा, इन दोनों को भी जोड़ दिया गया है। इसके अलावा में देखेंगे तो ये फिर एक चीज़ जोड़ा गया है एल पी, इसका फुल फॉर्म है लैंगमूर प्रोब, ये इसका नाम है, फुल फॉर्म याद रखेंगे लैंगमूर प्रोब नामक भारतीय पेलोड, ये इंडियन पेलोड है। तो इसका काम क्या है? तो इसका काम है प्लाज्मा घनत्व और इसकी विविधताओं को मापने के लिए। तो वहाँ पर अगर कुछ प्लाज्मा मिलती है तो उसका डेंसिटी किस प्रकार से है, वहाँ पे कितने प्रकार के विभिन्न प्रकार के जो है प्लाज्मा है, तो उसको हम लोग मेजरमेंट करेंगे। तो ये भी लगाया गया है इसी आपका लैंडर में। तो ये आप लोग ध्यान रखेंगे इन सारी चीज़ों को। तो आप लोग फुल फॉर्म भी देख लीजिएगा इस सब का, ये सब सारी चीज़ें जो है वो मैंने आप लोगों को यहाँ पे एक एक करके बता दिया है। अब हम लोग देखते हैं इसका जो तीसरा पार्ट है, वह तीसरा पार्ट क्या है? तो वह है रोवर, जिसको हम लोग जानते हैं प्रज्ञान के नाम से। तो प्रज्ञान जो कि रोवर है चंद्रयान 3 का, इसमें एक अपेक्स करके चीज़ लगाया गया है यहाँ पे, मशीनरी चीज़ है। तो उसका फुल फॉर्म क्या है? तो वह है अल्फा पार्टिकल एक्सरे स्पेक्ट्रोमीटर, यह इसका फुल फॉर्म है जो कि इस प्रज्ञान में लगा दिया गया है। इसका काम क्या होगा? तो इसका काम होगा तत्व संरचना का पता लगाने के लिए। तो वहाँ पे जो भी एलिमेंट पाए जाएंगे उन तत्वों का पता लगाने के लिए इस अपेक्स का उपयोग किया जाएगा। और वो किसके द्वारा किया जाएगा? तो वह यह प्रज्ञान रोवर के द्वारा करेगा, यानी कि रोवर के द्वारा यह किया जाएगा। तो आप लोग इसका फुल फॉर्म भी देख लेंगे। इसके अलावा में है यहाँ पर लिब्स, लिब्स पेलोड भी यहाँ पे जोड़ दिया गया इस रोवर प्रज्ञान के साथ में, जिसका फुल फॉर्म आप लोग जानेंगे लेजर इंजेक्टेड ब्रेकडाउन स्पेक्ट्रोस्कोप, ये इसका फुल फॉर्म है। तो आप लोग इस सबको एक एक करके देख लेंगे, हो सकता है यहाँ से भी क्वेश्चन पूछ लीजिए। जाए। तो देखिए लिब्स जो है उसका है full form laser injected breakdown spectroscope. तो ये जो है तीन पार्ट में मैंने आप लोगों को बता दिया, जो कि चंद्रयान 3 का हिस्सा यानी कि बनावट है। अब हम लोग आगे और चीज़ देखते हैं। यहाँ पर पेलोड का जो है वजन किस प्रकार से है, तो प्रोपल्सन मॉड्यूल जो है वह 2148 केजी का प्रोपल्सन मॉड्यूल है। और लैंडर जो कि विक्रम है तो उसका जो है यहाँ पे वेट दिया गया है 1752 यानी कि 1752 केजी यह लैंडर का वेट दिया गया है। तो इन दोनों को मिला करके आप लोग देख रहे हैं कि थर्टी नाइन हंड्रेड के जी, तो ये टोटल उनचालीस सौ के जी का पेलोड वजन है, यानी कि चंद्रयान 3 में आप लोग यहाँ पे देख रहे हैं। साथ साथ में अगर रोवर का हम लोग बात करेंगे कितना भारी है ये, कितना वेट का है, तो यह है ट्वेंटी सिक्स के जी का। तो इसमें भी बहुत सारी चीज़ें जोड़ दी गई है जो कि मैंने अभी आप लोगों को थोड़ी देर पहले ही बताया। तो रोवर जो है ट्वेंटी सिक्स के जी का। तो यहाँ पे कुल मिला के देखा जाए जो पेलोड का जो वजन है वह है थर्टी नाइन हंड्रेड के जी। ये इंपॉर्टेंट है आपके लिए, हो सकता है यहाँ से क्वेश्चन पूछ ले जाए। और रोवर का केवल ट्वेंटी सिक्स के जी है, ये आप लोग ध्यान रखेंगे। अब देखते हैं लैंडिंग डेट ऑफ चंद्रयान 3। तो यह कब चंद्रमा की सतह पर लैंडिंग करेगा, मून की सतह पर। तो इसके लिए जो डेट दिया गया हुआ है ट्वेंटी थर्ड अगस्त ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री। तो लगभग आप लोग देख रहे हैं कि वन मंथ के आसपास यहाँ पे टाइम लग रहा है चंद्रमा की सतह पर पहुँचने के लिए। तो ये लैंडिंग डेट दिया गया है। अब हम लोग बात करते हैं कि ये जो मिशन है उसमें से जो है तीन सबसे ज़्यादा मेन पर्सन है जिसके बारे में हम लोगों को जानकारी थोड़ी सी रखनी चाहिए और यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाने की बहुत संभावना है, ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पे जो है केवल तीन पर्सन ही नहीं है, यहाँ पर बहुत सारे वैज्ञानिक जो हैं वो लगे पड़े थे इस काम को पूरा करने के लिए, इस मिशन को करने के लिए। तो मैं यहाँ पे तीन ही आदमी को बता रहा हूँ, तो इसका मतलब ये नहीं है कि केवल तीन आदमी से ही ये मिशन कंप्लीट हुआ है। यहाँ पे बहुत सारे वैज्ञानिकों की दिन रात की मेहनत है, तब जाके हमें इसका प्रक्षेपण सफल मिला है, हमें इसका सफलता प्राप्त हुई अभी तक। तो देखिए यहाँ पर सबसे पहले तो मैं भारतीय वैज्ञानिकों को बधाई देना चाहूँगा जो कि सफल प्रक्षेपण किए हैं, जितने भी वैज्ञानिक इसमें काम किए हैं साइंटिस्ट रिलेटेड। चलिए फिर यहाँ पे मैं अभी आप लोगों को तीन मेन पर्सन्स के बारे में बताता हूँ। तो पहला जो है मेन पर्सन वह है एस सोमनाथ, जो कि ISRO के चेयरमैन है। तो ये आप लोग तो याद रखे ही होंगे। तो ये हैं ISRO के चेयरमैन एस सोमनाथ। ये उसके अलावा में है दूसरे हैं पी वीरामुथुवेल। पी वीरामुथुवेल ये कौन है? तो ये है प्रोजेक्ट डायरेक्टर, यानी कि इस मिशन के जो है प्रोजेक्ट डायरेक्टर के रूप में कौन है? तो ये है पी वीरामुथुवेल। ये आपको नाम याद रखना, ये प्रोजेक्ट डायरेक्टर के रूप में कौन है ये पूछा जा सकता है। इसके अलावा में एस मोहन कुमार, ये हैं मिशन डायरेक्टर। तो इस मिशन के जो है डायरेक्टर कौन है, मिशन डायरेक्टर, तो वह है एस मोहन कुमार। तो ये तीनों नामों को आप लोगों को ध्यान रखना ही रखना है, ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है आपके लिए। तो देखिए एस सोमनाथ जो है ISRO चेयरमैन है, पी वीरामुथुवेल जो है वह प्रोजेक्ट डायरेक्टर हैं, एस मोहन कुमार जो है वह मिशन डायरेक्टर हैं। ये तीन नाम को याद रखना है। साथ साथ में अन्य जितने भी साइंटिस्ट हैं हम लोगों के अंतरिक्ष से रिलेटेड और ISRO के जो हैं साइंटिस्ट, वे लोग भी बधाई के पात्र हैं।
तो चलिए फिर हम लोग आगे और चीज़ को देख लेते हैं यहाँ पर थोड़ा सा। Geo synchronous satellite launch vehicle mark three G S L V M K three, इसे ही L V M three launch vehicle M three कहा जाता है। इस प्रक्षेपण यान में अधिक पेलोड ले जाने की क्षमता है। तो यहाँ पे मैंने आप लोगों को बताया था कि इसको जो है एल वी एम थ्री से इस रॉकेट को भेजा गया था, इस चंद्रयान को भेजा था, भेजा गया था। तो उसी के बारे में यहाँ पे थोड़ी जानकारी है कि geo synchronous satellite launch vehicle mark three G S L V M K three, इसको ही हम लोग एल वी एम थ्री यानी कि लॉन्च व्हीकल एम थ्री कहते हैं। और इस प्रक्षेपण यान की खासियत है कि इसमें अधिक से अधिक पेलोड ले जाने की क्षमता है, आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा पेलोड भी ले जा सकते हैं। तो ये एक दमदार और मजबूत LAUNCH VEHICLE है जो कि इंडिया के द्वारा बनाया गया है। तो ये बहुत ही अच्छी बात है इंडिया के लिए। अब हम लोग थोड़ा सा देख लेते हैं इसरो के बारे में, क्योंकि इसी के द्वारा तो इतने सारे जो मिशन हो रहे हैं और ये जो मिशन है वो सक्सेस भी हो रहे हैं। तो इसरो के बारे में हम लोग जान लेते हैं। ये एक गर्व करने की बात है, प्राउड मोमेंट है हमारे भारत के लिए। तो FULL FORM क्या है? तो इसका FULL FORM है इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन। ये तो आप लोग जानते ही होंगे, फिर भी इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन जो है वह इसरो का FULL FORM है, ये आप लोग ध्यान रखेंगे। इसका जो है इस्टेब्लिश कब हुआ है? तो यह हुआ है 15 अगस्त 1969, यानी कि 15 अगस्त 1969 में इसका जो है फॉर्मेशन हुआ है, इस्टेब्लिश किया गया है इसरो का। इसका जो हेडक्वार्टर है वह कहाँ हुआ है? बेंगलुरु कर्नाटक में। इसका हेडक्वार्टर मुख्यालय जो है वह बेंगलुरु कर्नाटक में है। इनके जो फाउंडर हैं यानी इसरो का जो फाउंडर है वह है विक्रम साराभाई, ये आप लोग ध्यान रखेंगे। तो ये तो जानकारी थी इसरो के बारे में, जिसका FULL FORM, इसका इस्टेब्लिश, इसका हेडक्वार्टर और इसका फाउंडर कौन है, ये मैंने आप लोगों को यहाँ पर बता दिया। इसके अलावा जितने भी चीज़ें थी यहाँ पे मैंने आप लोगों को बता दिया। लगभग यहाँ से आप लोगों के क्वेश्चन आने की संभावना है। तो ये थ्री मेन पर्सन हैं जिसमें से प्रोजेक्ट डायरेक्टर और मिशन डायरेक्टर के रूप में जो है नाम, वो आप लोग ध्यान रखेंगे, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। और यहाँ पर जो है पेलोड का वो जो वजन है वो भी आप लोग ध्यान रखेंगे, क्योंकि यहाँ से भी क्वेश्चन पूछने की संभावना है। साथ साथ में यहाँ जो तीन पार्ट है वो आप लोग ध्यान रखेंगे, एक रोवर है, एक लैंडर है और एक जो है प्रोपल्शन मॉड्यूल है, वो भी मैंने आप लोग बता दिया। तो यहाँ पे जो है FULL FORM है वो आप लोग याद कर लेंगे। और रॉकेट जो है वो भी आप लोग ध्यान रखेंगे। साथ ही साथ में यहाँ पर जो है प्रक्षेपण का डेट ये ध्यान रखेंगे। तो इतनी सारी जानकारी को आप लोगों को ध्यान रखना है जो कि चंद्रयान 3 के द्वारा यहाँ पर हम लोगों को प्राप्त हुई है जानकारी, और हो सकता है यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाए। तो अगर दोस्तों आप लोग, अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आए तो आप लोग लाइक कमेंट और शेयर जरूर से जरूर कर दीजिए। और ये चंद्रयान 3 है, इसका हम लोग सफल होने की कामना करते हैं। भगवान से भी हम लोग प्रेर प्रार्थना करते हैं कि यह हम लोग का जो चंद्र मिशन है वह सफल हो जाए और भारत भी शीर्ष देशों की गिनती में शामिल हो जाए।